Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि आज सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर के दो बज तक, दो ढाई बजे तक, यानी दो बजकर तीस मिनट तक एक वेबिनार था SIEMAT UP PRAYAGRAJ में, और इस वेबिनार का टॉपिक था effective and efficient teaching techniques. दोस्तों, हो सकता है कि आपने इस वेबिनार में ज्वाइन किया हो। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो अभी आप ज्वाइन कर सकते हैं यूट्यूब चैनल पर जाकर। दोस्तों, इस वेबिनार के बाद में जो एक आकलन प्रपत्र आया है, जो एक प्रश्नोत्तरी आई है, वो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। आप इस प्रश्नोत्तरी को देख लीजिए, इसमें क्या प्रश्न है, क्या उत्तर होंगे, इसकी लिंक भी आपको मिली होगी। अगर आप इन प्रश्नों का सही जवाब दे लेते हैं तो आज और कल दो दिन का वेबिनार है, उसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा, आपको एक आकलन प्रपत्र का सर्टिफिकेट मिलेगा और आप इस ट्रेनिंग को ले भी लेंगे, भले ही आप ज्वाइन नहीं कर पाए हैं, कोई बात नहीं, लेकिन आप इस प्रश्नोत्तरी का जवाब ज़रूर दीजिएगा। इसकी जो लिंक है मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दे रहा हूं। तो दोस्तों, जैसा आप देख पा रहे हैं, webinar on effective and effective and efficient teaching techniques organised by SIEMAT UP Prayagraj. तो दोस्तों, आइए देखते हैं वेबिनार आकलन फॉर्म आपको दिख रहा है। अब आगे बढ़ते हैं और आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेगा, आप देख पा रहे हैं ईमेल एड्रेस। यहाँ पर आपको जो है ईमेल एड्रेस अपना डालना है। यहाँ आप अपना नाम डालिएगा कैपिटल लेटर में। ये आपको दिखाएगा पोस्ट। अगर आप हेड टीचर हैं तो हेड टीचर डालिए, असिस्टेंट टीचर हैं तो असिस्टेंट टीचर डालिए, शिक्षा मित्र हैं तो शिक्षा मित्र डालिए, अनुदेशक हैं तो अनुदेशक डालिए। यहाँ आपको अपना ब्लॉग डालना है, अपने ब्लॉग का नाम डालिएगा। मैं अपने ब्लॉग का डाल रहा हूँ, आप अपना ब्लॉग डालिएगा। यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट यानी ज़िले का नाम डालना है। जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ पर लिखा है मोबाइल नंबर, यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिए। मैंने मोबाइल नंबर डाल दिया। अब नीचे दिख रहा है नेक्स्ट, आप नेक्स्ट का बटन दबा दीजिए। हाँ तो दोस्तों देखिए, नेक्स्ट का बटन दबाते ही आपके सामने ये पोर्टल खुल गया। अब मैं दिखाता हूँ कि इसमें क्या-क्या प्रश्न पूछे जा रहे हैं। आपको इन प्रश्नों के सही-सही जवाब यहाँ पर देने हैं। पहला प्रश्न आपको दिख रहा है, आकलन हेतु प्रश्न, शिक्षक की योग्यता एवं आचरण का सबसे अच्छा मूल्यांकन करते हैं विशेषज्ञ, उनके शिष्य, उनके प्रधानाचार्य, जनप्रतिनिधि। तो दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर होगा उनके उनके शिष्य। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, देखिए, बच्चों का प्रथम अध्यापक कौन होता है? उनके माता-पिता, उनका पर्यावरण, अध्यापक, उनका अपना चेतन मन। दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर होगा उनके माता-पिता। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए, शिक्षण क्या है? एक कला, एक क्रिया मात्र, एक कौशल, एक व्यवसाय। तो दोस्तों मेरे हिसाब से यहाँ पर राइट आंसर होगा एक कौशल, ये हम टिक कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, देखिए, भाषा सीखने का प्रभावी उपाय है अखबार पढ़ना, पाठ्यपुस्तकें पढ़ना, बातचीत करना, कॉमिक्स पढ़ना। तो दोस्तों यहाँ पर मेरे हिसाब से राइट आंसर होगा बातचीत करना। और फिर आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, एक शिक्षक के रूप में आप किसे प्राथमिकता देंगे? उच्च विचारों की, वैज्ञानिक दृष्टिकोण एवं विचार को, आस्था को, विज्ञान विषयों को। तो दोस्तों ये मैं यहाँ पर जो है सेकंड ऑप्शन में टिक करूँगा, वैज्ञानिक दृष्टिकोण एवं विचार को। अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, आप इसको देखिए, गतिविधि के मुख्य घटक हैं रोचकता, चुनौती, प्रतिभागिता, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों मेरे हिसाब से यहाँ पर राइट आंसर है उपरोक्त सभी, मैं इसको टिक कर रहा हूँ। आगे बढ़ता हूँ, आप ध्यान दीजिएगा इस पर। गतिविधि के चरणों का सही क्रम है, गतिविधि के चरणों का सही क्रम है, आप जानते हैं गतिविधि के चरणों का सही क्रम होता है E R A C, experience, reflection, application and consolidation. तो इस हिसाब से आपका ऑप्शन है अनुभव, चिंतन, अनुप्रयोग, समेकन, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर राइट होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके सामने है, बड़े समूह के लिए किस प्रकार की गतिविधि उपयुक्त होगी? बड़े समूह के लिए लिखित, मौखिक, आईसीटी, उपरोक्त सभी। दोस्तों मेरे हिसाब से यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगी मौखिक, ठीक है। फिर अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में महत्वपूर्ण घटक है क्या? परिवेशी संसाधन, टीएलएम, शिक्षण योजना, उपरोक्त सभी। तो दोस्तों यहाँ पर मेरे हिसाब से राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी। फिर अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और जो लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का आप देख पा रहे हैं, पैटर्न खोजना, वर्गीकरण करना, सवाल बनाना प्रदर्शित करते हैं क्या?
बच्चों की सक्रिय भागीदारी, बच्चों की निष्क्रिय भागीदारी, अभिभावकों की निष्क्रिय भागीदारी, अभिभावकों के लिए सक्रिय भागीदारी। तो दोस्तों, मेरे हिसाब से यहाँ पर राइट आंसर होगा बच्चों की सक्रिय भागीदारी। ये मैंने दसों प्रश्न के उत्तर लगा दिए दोस्तों। अब मैं सबमिट कर रहा हूँ और देखता हूँ कि मेरा स्कोर क्या आया है और आपका भी स्कोर क्या आएगा, आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। अब मैं व्यू स्कोर कर रहा हूँ दोस्तों, आपने देख लिया होगा। व्यू स्कोर करता हूँ और देखता हूँ कि मेरा सारे आंसर सही थे या नहीं। तो दोस्तों, आप देख पा रहे हैं कि वेबिनार आकलन form total points ten out of ten. तो दोस्तों, इस तरह से आप भी टेन आउट ऑफ टेन प्राप्त कर सकते हैं। आशा करता हूं कि मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार। Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि आज सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर के दो बज तक, दो ढाई बजे तक, यानी दो बजकर तीस मिनट तक एक वेबिनार था SIEMAT UP PRAYAGRAJ में, और इस वेबिनार का टॉपिक था effective and efficient teaching techniques. दोस्तों, हो सकता है कि आपने इस वेबिनार में ज्वाइन किया हो। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो अभी आप ज्वाइन कर सकते हैं यूट्यूब चैनल पर जाकर। दोस्तों, इस वेबिनार के बाद में जो एक आकलन प्रपत्र आया है, जो एक प्रश्नोत्तरी आई है, वो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। आप इस प्रश्नोत्तरी को देख लीजिए, इसमें क्या प्रश्न है, क्या उत्तर होंगे, इसकी लिंक भी आपको मिली होगी। अगर आप इन प्रश्नों का सही जवाब दे लेते हैं तो आज और कल दो दिन का वेबिनार है, उसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा, आपको एक आकलन प्रपत्र का सर्टिफिकेट मिलेगा और आप इस ट्रेनिंग को ले भी लेंगे, भले ही आप ज्वाइन नहीं कर पाए हैं, कोई बात नहीं, लेकिन आप इस प्रश्नोत्तरी का जवाब जरूर दीजिएगा।